मैंने अडिशनल सब्जेक्ट हिंदी में बी एड की है 2010 में क्या के वी एस की गॉर्मनेंट जॉब में वैलिड है बिल्कुल वैलिड है आपका उत्तर ऐसे पहले वाले मार्क शीट में एड करवाना पड़ेगा देखे जब आप अडिशनल पिपर देते हैं फार एक्जमपल रेजुएशन में आपने और लड़ी तीन सब्जेक्ट पड़े हैं जन्रल इंक्षे जंग्वाज पंजाबी अगर अगर पंजाब से की हुए तो तो माली जीए आपके 70% मार्क है ओके तो अडिशनल पिपर आपने कोई जैसे हिंदी का आप दिया है हिंदी का अडिशनल देखे आपने गेन कर लिए माली जीए 75 गेन कर लिए तो यह मार्क्स आपके नौर्मली बी एड जाहां सौरी जो गौर्वर्मेंट जॉब है उसमें यह मार्क्स एड नहीं होते आपकी मेरिक लिस्ट अगर ग्रेजुएशन को क्रेटीरिया बनाते हैं तो वो इसी को उठा आया जाता है यह सिर्फ आपकी eligibility के लिए उठाए जाते हैं इस मेरे बताई हुई यह बात को आप 95% से ज्यादा समझ सकते हैं क्योंकि mostly जितनी भी job advertised हुई हैं उन में graduation के marks को उठाया जाता है additional में जो प्राप्त किये अंक हैं उनको add करके नई average नहीं बनाई जाती तो यह separate ही रहेंगे और यह separate रहेंगे आपको साथ में certificate दिखाना है और valid है center में भी state में भी thank you dr. तीर सिंग learn to actualize